हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको तो स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं यूपी scholarship के फॉर्म के करेक्शन से संबंधित। काफ़ी स्टूडेंट्स के लगातार कमेंट्स आ रहे हैं BANK ACCOUNT से रिलेटेड, जिसमें कई तरह की अलग अलग प्रॉब्लम्स हैं। तो आप इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट देखिए। यदि आपके सामने भी BANK ACCOUNT से रिलेटेड कोई भी इशू आ रहा है तो आप इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट देख लीजिए और इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए ताकि अदर स्टूडेंट्स को भी इस बारे में जानकारी मिल सके। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यूपी scholarship से संबंधित पल पल की अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते होंगे सबसे पहली प्रॉब्लम यहाँ पर लिखी हुई है आपके सामने पॉइंट नंबर वन पर, beneficiary created based on UID as P M M S did not receive and response from bank. ठीक है, अगर आपके फॉर्म में ये प्रॉब्लम आ रही है, आपका स्क्रूटिन रिजल्ट में ये लिखा हुआ आ रहा है, तो इसके लिए आपको अपने बैंक में जाकर एक बार चेक कर लेना है कि आपका जो BANK ACCOUNT है वो एक्टिव है या फिर नहीं है। एक बार चाहे तो आप उसमें पैसे डालकर देख लीजिए या फिर पैसे निकाल कर देख लीजिए। कोई भी प्रॉब्लम होगी तो वहाँ से आपको पता चल जाएगी। कई बार क्या होता है, आपका जो BANK ACCOUNT होता है वो इनएक्टिव भी हो जाता है, बट एक बार आप चेक कर लीजिए, ठीक है, ताकि ये जो आपकी प्रॉब्लम है इसमें आपको कंफर्म हो सके कि आपका जो BANK ACCOUNT है वो एक्टिव है। यदि फिर भी आपके सामने ये प्रॉब्लम आती है तो आप इसके लिए अपने कॉलेज में एप्लीकेशन ज़रूर दे दीजिए। इसमें आपको किसी भी तरह का ऑनलाइन करेक्शन करना नहीं होता है। ठीक है, चलिए सेकेंड प्रॉब्लम के बारे में बात करते हैं। आप देख सकते होंगे beneficiary created based on account but UID is invalid. यदि आपके फॉर्म में ये प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, स्क्रूटिन रिजल्ट में ये लिखा हुआ आ रहा है, तो ऐसे छात्र जो है वो अपना खाता बैंक से संपर्क कर अपने खाते में आधार फीड ज़रूर करा लें। ठीक है, हो सकता है आपके आधार कार्ड जो है वो BANK ACCOUNT में लिंक किया हुआ ना हो, भले से आपने जमा कर दिया हो, बट हो सकता है अकाउंट में लिंक ना हो आपका आधार। तो ऐसे में एक बार आप कंफर्म जरूर कर लें बैंक में, ठीक है, ताकि यदि कोई भी इशू हो बैंक की तरफ से तो वो वहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। बट फिर भी बैंक में जाने के बाद आपको पता चलता है कि आपका जो BANK ACCOUNT है उसमें आपका आधार कार्ड लिंक किया हुआ है, ठीक है, बट फिर भी आपके सामने ये प्रॉब्लम आ रही है तो आप इसके लिए कॉलेज में एप्लीकेशन ज़रूर दे दीजिए कि हमारा जो BANK ACCOUNT है वो आधार कार्ड से लिंक है, बट फिर भी ये प्रॉब्लम आ रही है तो वहाँ से आपकी जो प्रॉब्लम है समाज कल्याण विभाग को भेज दी जाएगी और समाज कल्याण विभाग से आपकी प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन है वो निश्चित रूप से कर दिया जाएगा। ठीक है, इसमें आपको कोई ऑनलाइन करेक्शन करने की आवश्यकता नहीं होती है BANK ACCOUNT से रिलेटेड। इसके अलावा जो तीसरी प्रॉब्लम है आप देख सकते होंगे वो ये है UID and account both are invalid. ऐसे छात्र जो हैं वो अपना खाता बैंक और आधार सही कराएं, क्योंकि कई बार क्या होता है स्टूडेंट्स का जो BANK ACCOUNT में नेम की स्पेलिंग होती है और आधार कार्ड में नेम की स्पेलिंग होती है या फिर फादर नेम की स्पेलिंग होती है, तो उनमें कई बार डिफरेंस होता है, यानी कि अलग अलग होती हैं। तो इस वजह से भी इस बार ये प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि इस बार गवर्नमेंट जो है वो आपकी छात्रवृत्ति BANK ACCOUNT के नंबर के आधार पर ना भेजकर आधार कार्ड के बेस पर भेजेगी। इसलिए जो नेम आपके BANK ACCOUNT में हो वही नेम आपको अपने आधार कार्ड में भी वही स्पेलिंग रखना है। यदि सब कुछ ठीक ठाक है, ठीक है, दोनों ही स्पेलिंग ठीक है, दोनों ही स्पेलिंग एक जैसी हैं BANK ACCOUNT में भी और आधार कार्ड में भी, तब भी आपके सामने ये प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, तो आप भी अपने कॉलेज में इसके लिए एप्लीकेशन दे दीजिए, ठीक है, ताकि आपकी प्रॉब्लम को समाज कल्याण विभाग के लिए भेजा जा सके और वहाँ से इसका सॉल्यूशन किया जा सके, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पर फोर्थ प्रॉब्लम जो है वो beneficiary created based on UID but account is blocked. ऐसे छात्र अपना चालू बैंक खाता फीड कर, कई बार स्टूडेंट्स का जो BANK ACCOUNT है वो ब्लॉक हो जाता है, ठीक है, अकाउंट बंद हो जाता है, बट स्टूडेंट्स को इस बारे में पता नहीं होता है। तो ऐसे स्टूडेंट्स बैंक में जाकर एक बार ज़रूर कंफर्म कर लें कि आपका जो अकाउंट है कहीं वो ब्लॉक तो नहीं है, ठीक है। यदि ब्लॉक है तो आप इसे अनब्लॉक कराइए, सही कराइए, और यदि सही है बट फिर भी आपके फॉर्म में ये चीज़ आ रही है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, वहाँ से एक, एक अपने कॉलेज में एक एप्लीकेशन दे देना है कि हमारे फॉर्म में ये प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, तब आपकी जो प्रॉब्लम है ये निश्चित रूप से सॉल्व कर दी जाएगी। इसी तरह से आप देख सकते होंगे यहाँ पर अगला यहाँ पर पॉइंट है beneficiary created based on UID but account is invalid. ऐसे छात्र जो हैं वो अपना चालू बैंक खाता फीड करें, ठीक है, आपको भी वही करना है जो ऊपर मैंने आपको बताया, सेम टू सेम वही प्रॉब्लम है। इसके अलावा सिक्स्थ नंबर पर आप देख सकते होंगे प्रॉब्लम है bank name and IFSC code are not related to each other. ऐसे छात्र क्या हैं, ये प्रॉब्लम उन स्टूडेंट्स के फॉर्म में आ सकती है जिन स्टूडेंट्स का BANK ACCOUNT अभी जल्दी ही में, हाल ही में दूसरे BANK ACCOUNT में मर्ज हो चुका है, ठीक है। जैसे कि यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का जो अकाउंट है वो पंजाब नेशनल बैंक में अब मर्ज हो चुका है, तो उनका क्या है एफएससी कोड जो है वो चेंज हो चुका है, तो उन स्टूडेंट्स के फॉर्म में ये प्रॉब्लम आ सकती है। इसके अलावा जिन स्टूडेंट्स ने धोखे से आईएफएससी कोड गलत फिल किया होगा तो उनके साथ भी प्रॉब्लम आ रही होगी। तो यदि आप चेक कर लीजिए, यदि ऑनलाइन आपके फॉर्म में BANK ACCOUNT का आईएफएससी कोड चेंज करने के लिए आ रहा है तो ऑनलाइन चेंज कर दीजिए, वरना 99% केसेस में अकाउंट से रिलेटेड जो प्रॉब्लम है वो ऑनलाइन चेंज नहीं हो सकती, यानी कि अकाउंट से रिलेटेड आपकी जितनी भी समस्याएं आप ऑनलाइन करेक्शन नहीं कर सकते हैं। इसके साथ आपको यहाँ पर कॉलेज में ही एप्लीकेशन देना होगी। अकाउंट से रिलेटेड ये प्रॉब्लम आपके सामने आ रही है तो इसके लिए आपको कॉलेज में ही एप्लीकेशन देगी, समाज कल्याण विभाग से ही आपका जो सॉल्यूशन है वो हो सकता है। BANK ACCOUNT से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आप ऑनलाइन सॉल्व नहीं कर सकते हैं, यानी कि ऑनलाइन करेक्शन नहीं कर सकते हैं BANK ACCOUNT से संबंधित किसी भी समस्या में, ठीक है। तो दोस्तों ये थी आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। इसी तरह से जुड़ी और भी लेटेस्ट अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहेगा। Thank you so much for watching this video.